हेलो गाइज, नमस्कार, प्रणाम। मैं निर्भय सर आप लोगों के लिए लेके आ चुके हैं झारखंड JSSC CGL, है ना, उत्पाद सिपाही बोलिए, झारखंड मैट्रिक लेवल बोलिए, झारखंड जेई के लिए साइंस का लिए आज हम लोग लेने वाले हैं साइंस का लेक्चर नंबर आठ। यानी आज हम लोग सेट नंबर आठ लेके आए हैं और इसमें तीस बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन लेके आए हैं। यहां से आपके बीस क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम में। अगर आप झारखंड आपको JSSC CGL का दोगे तो बेटा बीस क्वेश्चन वहां भी आएंगे। अगर आप झारखंड उत्पाद सिपाही को दोगे तो भी बीस क्वेश्चन आपके आएंगे, है ना। झारखंड अगर मैट्रिक लेवल का दोगे तो भी आपके बीस क्वेश्चन आएंगे। यानी सोच लो साइंस आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट पार्ट है। और मैं आपको डेली अब आपको क्लास दूंगा मेरे दोस्त, यह है मेरा वादा, क्योंकि मैं अक्सर पढ़ाता हूं आपको पहले से ज्यादा। तो अगर आप चाहते हो कि झारखंड सीजीएल में, झारखंड उत्पाद सिपाही में, झारखंड जेई में, झारखंड मैट्रिक लेवल एग्जामों में अगर साइंस में बीस में बीस नंबर पक्का, तो मेरे ये तीस क्वेश्चन को देखना ना भूले, क्योंकि मैं आपके एग्जाम में आएंगे बीस क्वेश्चन, लेकिन मैं लेके आता हूं आपके लिए तीस क्वेश्चन। तो चलिए आज हम लोग साइंस का जो सेट नंबर आठ है उसको बर्बाद कर देते हैं। क्या कर देते हैं मेरे प्यारे मित्र? तो आप बोलोगे सर बर्बाद कर देते हैं। तो ये देखिए सेट नंबर आपका एट है, ये जो है ना वो सेट नंबर एट हम लोग कंप्लीट करेंगे आज, और इसे बहुत ही बेहतरीन अंदाज में कंप्लीट करेंगे मेरे प्यारे मित्र। आइए आपके स्क्रीन पे पहला क्वेश्चन क्या शो कर रहा है, कह रहा है कि आप किस जगत में सभी जीवों को रखेंगे, यानी आप किस जगत में सभी जीवों को रखेंगे जो कोशिका भित्ति के साथ बहुकोशिकीय सुकेंद्री है, सुकेंद्रिक है, किस में रखेंगे बताइए। चार ऑप्शन आपके साथ हैं, आपके पास 10 से 15 सेकंड का समय है, आपकी समय सीमा शुरू होती है अब। जल्दी से बताइए। पहला ऑप्शन है एनिमिलिया, दूसरा है मोनेरा, तीसरा है प्लांटी, चौथा है प्रोटिस्टा। मेरे दोस्त अब आपकी जवाब आनी चाहिए थी। जल्दी से Comment Box में आपको बताना होगा कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होंगे, तभी तो आप झारखंड सीजीएल में, झारखंड उत्पाद सिपाही में, झारखंड मैट्रिक लेवल में और झारखंड का जो जेई का एग्जाम है, झारखंड का जो टीचर का एग्जाम है, उसमें एक नंबर पक्का कर पाओगे। तो इसका राइट आंसर है आपको प्लांटी, यानी कहां रखना पड़ेगा मुझे, प्लांटी में। किस में रखना पड़ेगा मेरे दोस्त, प्लांटी में। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, है ना। आइए देखिए इस क्वेश्चन को, अगले क्वेश्चन को लेने से पहले मैं आपके लिए कितनी बढ़िया बढ़िया बातें लिख के आता हूं, ताकि मेरे दोस्त, मेरे भाई जो मेरे झारखंड के जो हार साथी हैं वो इसको पढ़ेंगे और बेटा झारखंड में होने वाले एकदम सारे एग्जामों को बर्बाद कर देंगे। और आप लोग को पता है ना कि मैं सोमवार से, सोमवार से लाइव क्लास लेने वाला हूं मैथ को, और वो एक ऐसा मैथ की क्लास होगी कि math for all batch. Math for all batch का मतलब है मेरे दोस्त कि जहां कहीं भी मैथ पूछी जाती होगी वो सबको टारगेट कर लेगा। ऐसा सेशन लेके आ रहा हूं और बिल्कुल फ्री है, यूट्यूब पे पूरा क्लास करवाऊंगा। तो देखिए प्लांटी जगत में सभी जीवों को रखेंगे जो कोशिका भित्ति के साथ बहु कोशिकीय सुकेंद्रिक है। अगर आपसे यह क्वेश्चन पूछा जाए कि कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, तब आपका जवाब होगा सेलुलोज की बनी होती है, है ना। जंतु कोशिकाओं में कोशिका झिल्ली पाई जाती है, यह फॉस्फोलिपिड का बना होता है। जो एनिमल जो सेल होते हैं उसमें क्या पाई जाती है, कोशिका झिल्ली पाई जाती है, और वो जो कोशिका झिल्ली होती है वो फॉस्फोलिपिड की बनी होती है। अगला क्वेश्चन है कि पादप जीव जगत की एक बड़ी श्रेणी है, यानी कि जो प्लांट है वो जीव जगत की क्या है, एक बड़ी सी श्रेणी है। इसके अधिकांश सदस्य प्रकाश संश्लेषण द्वारा शर्करा उपयुक्त खाद्य पदार्थ बनाने में काम करता है। ठीक है, तो ये चीजें आपके लिए बेस्ट सूटेबल था मेरे दोस्त। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन लेता हूं, और ये देखिए क्वेश्चन नंबर रहा दो। क्वेश्चन नंबर दो बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन में से एक है। गुरुत्वाकर्षण बल डॉट डॉट वस्तुओं के बीच मौजूद होता है, परंतु इसे तब तक महसूस नहीं किया जा सकता है जब तक कि वस्तुओं का द्रव्यमान बहुत अधिक, जैसे कि ग्रहों में नहीं होता है। भाई बताइए यहां पर क्या हम लोग फिल इन द ब्लैंक्स में भर पाएंगे, ये आपसे जवाब देना है। आपके पास चार ऑप्शन है, आपके पास 10 से 15 सेकंड की समय होती है। अब समय सीमा आपकी स्टार्ट हो चुकी है। पहला ऑप्शन में चार, प्रत्येक और हर एक, केवल एक या केवल दो। तो मेरे दोस्त क्या मैं आपको बताऊं, क्या इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताऊं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है जोहार साथियों, वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, गुरुत्वाकर्षण बल प्रत्येक और हर एक वस्तुओं के बीच मौजूद होता है। इस बात को याद रखना, गुरुत्वाकर्षण जो बल होता है वो प्रत्येक और हर एक वस्तुओं के बीच क्या होती है, मौजूद होती है। ठीक है, नेक्स्ट लेते हैं अगले क्वेश्चन। लेकिन क्वेश्चन लेने से पहले आपको पता है ना कि सर बहुत सारे चीजें आपको सिखाने के लिए लेकर आते हैं और आपके लिए मैं लेकर भी आया हूं। क्या लिखा हुआ है, गुरुत्वाकर्षण बल प्रत्येक और हर एक, है ना, वस्तुओं के बीच मौजूद होता है, परंतु इसे तब तक महसूस नहीं किया जा सकता जब तक कि वस्तुओं का द्रव्यमान बहुत अधिक, जैसा कि ग्रहों में नहीं होता है। ठीक है ना, तो इस बात को याद रखना है। अगला पॉइंट देखिए, यहां गुरुत्वाकर्षण के बारे में सर्वप्रथम ब्रह्मगुप्त ने बताया था। ठीक है ना, कॉपरनिकस ने सर्वप्रथम सूर्य केंद्रीय सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, है ना। अरस्तु ने सर्वप्रथम पृथ्वी को गोल बताया था। तो ये सारे चीजें जितनी भी लिखी गई है वो आपके एग्जामिनेशन पर्पस के लिए ही लिखा गया है। तो मेरे दोस्त जब कहीं भी हो, सो रहे हो, बैठ रहे हो, कहीं भी अकेलापन महसूस कर रहे हो, एक बार पीडीएफ को देखा कीजिए और उसे बर्बाद कर दीजिए। जैसे कि मैं सोमवार से मैथ को बर्बाद करने वाला हूं, एक मैथ की बैच लेके आया हूं जिसका नाम है, क्या पता है आप लोग को, है ना, math for all batch. Math for all batch में सारे एग्जामों के मैथ को बर्बाद करेंगे, है ना, एकदम चैप्टर वाइज चलेंगे, एक भी टाइप छोड़ेंगे नहीं।
क्वेश्चन नंबर तीन बोल रहा है कि डॉट डॉट को उभयलिंगी फूल के रूप में जाना जाता है। उभयलिंगी फूल के रूप में किन्हें जानते हैं? आपके पास चार ऑप्शन है, आपकी समय सीमा शुरू होती है अब। जल्दी बताइए। पहला ऑप्शन है खीरा, दूसरा है सरसों, तीसरा है तरबूज, चौथा है पपीता। आज मैं 30 सेट का क्वेश्चन लेके आया हूं, है ना, यानी कि 30 क्वेश्चन इस सेट में लेके आया हूं। क्वेश्चन नंबर जो सेट नंबर आठ है, आपको क्या करना है कि पहले तो मेरे साथ साथ बनाते रहना है और लास्ट में यह भी कमेंट करके बताना है कि सर मेरा 30 में इतना सही हुआ है ना, 30 में इतना सही हुआ है ना, मेरा इतना बटा इतना आंसर आया है। इस तरह से कमेंट करना है ताकि मुझे लगेगा कि मेरे बच्चे को किस प्रकार की बेस की जरूरत है और फिर मैं क्वेश्चन उसी के अकॉर्डिंग सेट करके लाऊंगा, ठीक है। तो यही कमेंट जरूर करना मेरे प्यारे मित्र। नेक्स्ट, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर है सरसों। सरसों जो है ना एक उभयलिंगी पुष्प का उदाहरण है, ठीक है। नेक्स्ट, और ये देखिए डिस्क्रिप्शन मैं आपके लिए लगा दिया हूं, आपको इसको क्या करना है, पढ़ना है आराम से और आंसर देना है, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ता हूं। ये सब डिस्क्रिप्शन आपके लिए है, जब कभी भी अकेले हो तो इसको क्या कीजिएगा, पढ़ा कीजिएगा। कहता है कि दर्शाता है, भाई क्या दर्शाता है कि एक तत्व की परमाणु संख्या उसके परमाणु द्रव्यमान की तुलना में अधिक मौलिक गुण है। कौन दर्शाता है? हेनरी कैवेंडिश दर्शाते हैं, या जॉन न्यूलैंड्स दिखाते दर्शाते हैं, या हेनरी मोस्ले दर्शाते हैं, या दिमित्री मेंडलीफ दर्शाते हैं। इसमें से कौन सा ऐसा व्यक्ति दर्शाते हैं कि परमाणु संख्या जो होता है उसके परमाणु द्रव्यमान की तुलना में क्या होती है, अधिक मौलिक गुण रखते हैं। बताइए जल्दी से, आपकी समय सीमा हो चुकी है स्टार्ट। जल्दी से बताओ मेरे जोहार साथियों, और आपकी क्लास एकदम बिल्कुल कंटिन्यू चलेगी, है ना। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, यानी ऐसा जो बोलने वाले व्यक्ति थे उनका नाम था Henry Moseley. Next question number लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच लेते हैं। यहां पर डिस्क्रिप्शन लगा दिए हैं आपके लिए। क्वेश्चन नंबर पांच कहता है कि एक भीड़ भाड़ वाली सड़क पर एक बस की गति डॉट डॉट गति का एक उदाहरण है। भीड़ भाड़ वाली क्या है, सड़क है, तो वहां पर कहीं पर स्पीड क्या होगी, बढ़ेगी, कहीं पर स्पीड क्या होगी, घटेगी। तो अगर कहीं पर बढ़ रहा है, कहीं पर घट रहा है, घट कहीं पर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है स्पीड, कहीं पर घट रहा है स्पीड। तो इस प्रकार का जो उदाहरण है वो किसका उदाहरण है, आपको ये बताना है। पहला है रेखीय का, दूसरा एक समान का, तीसरा असमान का, चौथा है वृत्तीय का। जल्दी से Comment Box में जवाब देना होगा आपको, आपके लिए ही क्वेश्चन लेके आया हूं, है ना। जल्दी से जवाब दे दो मेरे जोहार साथियों, भाई एवं बहनों, लगा दो आग पानी में और उड़ा दो मेरा झारखंड के साइंस को तूफानी में, न रहेंगे न रहने देंगे। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका है ऑप्शन नंबर सी, यानी भीड़ भाड़ में जब हम चलते हैं तो हमारी गति बढ़ती रहती है, घटती रहती है, इस प्रकार से होती है। और इस प्रकार की जो घटना होती है उसे हम लोग बोलते हैं असमान। देखिए साफ साफ यहाँ पे लिख दिया गया है मेरे दोस्त, क्या लिखा है, एक भीड़ वाली सड़क पर एक बस की गति असमान गति का एक क्या है, उदाहरण है, क्योंकि यहाँ अनिश्चित समय में अनिश्चित दूरी तय की जा रही है, है ना। जब कोई वस्तु सदैव एक सरल रेखा में गति करती है तो उसकी गति को क्या कहते हैं, सरल रेखीय गति कहलाती है। सीधी सड़क पर चलती हुई कार जो है वो सरल रेखीय गति का क्या है, एक एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है छह, लिखा है कि निम्न में से किसमें अवतल दर्पण का प्रयोग नहीं होता है। अवतल दर्पण का प्रयोग नहीं होता है, ये क्वेश्चन आपसे झारखंड जेएसएससी ने पूछा है। क्या आप जवाब देने लायक योग्य हो? जल्दी से Comment Box में रिप्लाई कर दीजिए कि क्वेश्चन नंबर छह का आंसर क्या है मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे चाहने वाले प्यारे स्टूडेंट। तो सर्च लाइट में तो बेटा हम लोग अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं, है ना, पश्चदर्शी दर्पण में इसमें नहीं करते हैं। सौर भट्टी में किया जाता है अवतल दर्पण का, गाड़ी के हेडलाइट में किया जाता है। तो हमसे पूछा नहीं होता है, तो नहीं किस में नहीं होता है, ऑप्शन नंबर बी में। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट लेने से पहले फिर भी उसी तरीका से मैं आपके लिए लेके आ चुका हूं इस तरह का डिस्क्रिप्शन। अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछते हैं मेरे झारखंड के दोस्त कि अवतल दर्पण का उपयोग कहाँ होता है, तो पहला उपयोग होते हैं दाढ़ी बनाने में करते हैं। आंख, कान, नाक और गले के जो डॉक्टर होते हैं उनके द्वारा उनकी तस्वीर को बड़ा देखने के लिए किया जाता है। गाड़ी के हेडलाइट में, सर्च लाइट में, सोलर कुकर में, सौर भट्टी में, इन सबों में इस्तेमाल होने वाली जो दर्पण होती है वो है अवतल दर्पण, ठीक है ना। और भी बहुत सारे डिस्क्रिप्शन आपके लिए लगा दिया हूं, ये काम है आपको पढ़ना मन से इज्जत के साथ। क्वेश्चन नंबर हम लोग सात लेंगे। लिखा है कि एक विद्युत बल्ब के एक फिलामेंट द्वारा 9 मिनट में 0.75 एम्पियर की धारा ली जाती है। धारा के माध्यम में प्रवाहित होने वाली विद्युत आवेश की मान ज्ञात करें, यानी कि मात्रा निकालना है कि कितना आवेश प्रवाहित हो रही होगी। आपने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा कि मेरे दोस्त करंट बराबर होता है, करंट बराबर होता है चार्ज अपॉन टाइम, है ना। तो हमें निकालना है आवेश, तो आवेश बराबर क्या हो जाएगा, एम्पियर गुना टाइम। अब एम्पियर है 0.75 और टाइम लेना है सेकेंड में, तो नो है मिनट, मिनट को सेकेंड में लाना है तो 60 से क्या कर देंगे, गुना कर देंगे। ऐसा करने से जो आंसर आएगा वो आपका आ जाएगा कुलॉम में। अब ये बताओ मेरे दोस्त, नौ छक्का चौवन, पाँच सौ कितना आ गया साठ, ये देखिए तो कितना है, ये हमारा 0.75 है, इसको काटोगे तो आ जाएगा तीन बटा चार। कितना आ जाएगा मेरे दोस्त, तीन बटा चार इंटू नौ इंटू साठ। अब बताओ चार से काटोगे तो पंद्रह बार में खत्म, है ना, है ना, पंद्रह बार में खत्म। पंद्रह नंबर पैंतीस से एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस गुना तीन करोगे तो आ जाएगा चार सौ पाँच। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर जो निकल के आएंगे वो ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर जो डी है वो एकदम करेक्ट आंसर है, है ना। Zero point seven five, zero point seven five को चेंज करोगे, है ना, तो क्या लिखोगे, ये जीरो पॉइंट सेवन फाइव है, इस पॉइंट को हटाओगे तो नीचे क्या लिखोगे? वन, और वन पॉइंट के बाद कितने अंक है? दो अंक, तो दो ज़ीरो। अब काटो पच्चीस तीन पचहत्तर और पच्चीस चौके सौ। तो हम लोग मेरे दोस्त जीरो पॉइंट सेवन फाइव को लिख सकते हैं तीन बटा चार, है ना। सोमवार से मैथ स्टार्ट है, आराम से आप लोग लाइव क्लास कीजिएगा, शाम का छः बजे है। मैं बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही प्यार से आपको मैथ सिखाने वाला हूं सोमवार से। क्लियर है मेरे प्यारे मित्र? और बर्बाद कर देंगे क्योंकि मैथ का जो कोर्स लेके आया हूं उसका नाम ही है मैथ फॉर ऑल बैच। कहता है सिलिका घुलनशील है, किसमें घुलनशील है? एच एफ में, एच टू एस ओ फोर में, एच एन ओ थ्री में या एच सी एल में। तो जल्दी से बताइए, आपकी समय होती है शुरू अब। जल्दी से बताइए सिरका किसमें, सिलिका, ये जो सिलिका है वो किसमें घुलनशील है, है ना। जल्दी से बताइए, आपकी जवाब इतने समय में अब तो मेरे दोस्त आ जाना चाहिए थी, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन में कुछ है नहीं, सीधे answer A B C D में कोई एक देना है। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, यानी सिलिका जो होता है ना वो एच एफ में क्या होती है, घुलनशील होती है। आइए इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी मैं आपके लिए लगा दिया हूं, किस विशेष जानकारियां भी आपके लिए लेके आया हूं। ये रही कुछ विशेष जानकारियां। साफ साफ लिखा गया है कि सिलिका जो होती है वो एच एफ में क्या होती है, घुलनशील होती है। एच एफ को हम लोग हाइड्रोजन फ्लोराइड कहते हैं। क्या कहते हैं? अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि एच एफ का फुल फॉर्म क्या होता है तो हाइड्रोजन फ्लोराइड होता है। यह कांच को घोलने में प्रयुक्त होता है, याद करना इसका प्रयोग कहाँ करते हैं हम लोग, कांच को घोलने में हम लोग प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन है मेरे प्यारे मित्र कि सीएनजी का मुख्य घटक, सीएनजी है ना, सीएनजी का हमें कमेंट करके ये बताना कि फुल फॉर्म क्या होता है। मैंने आपको करवा रखा है प्यारे मित्र, जल्दी से बताना आप लोग Comment Box में कि सीएनजी का फुल फॉर्म क्या होता है और उसमें मुख्य घटक के रूप में क्या होते हैं। पहला ऑप्शन है ब्यूटेन, दूसरा है इथेन, तीसरा है प्रोपेन, चौथा है मीथेन। क्या आपका आंसर होगा? आपकी समय सीमा हो चुकी है स्टार्ट अब। जल्दी से बताइए what will be the answer of this question my dear, है ना जोहार साथियों। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका है मीथेन। और हमने आपसे पूछा था कि सीएनजी का फुल फॉर्म क्या होता है, ये आपको ये बताना है Comment Box में Type करके, क्योंकि ये मैंने आप लोगों को करवा रखा है। चलिए इसी तरीका से मैंने इसका भी कुछ विशेष जानकारी लेके आया हूं। साफ साफ लिखा हुआ है कि सीएनजी का मुख्य घटन क्या होती है, मीथेन होता है। एक संपीड़ित प्राकृतिक गैस, प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाला एक ज्वलनशील क्या होती है, गैस होती है, है ना। एलपीजी, अगर मैं एलपीजी के बारे में बात करूं तो एलपीजी का भी बारे में मैंने बता रखा है। एलपीजी में जो होते हैं वो नॉर्मल ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन के होता है। और एलपीजी में जो हम लोग का जो एलपीजी होते हैं उसमें एलपीजी के में क्या होता है कि जब गैस का रिसाव आता है ना तो हमें सुगंध से पता चल जाती है कि गैस का रिसाव हो रहा है। तो वो सुगंध किसकी वजह से होती है, तो वो सुगंध होती है इथाइल मॉरकॉप्टन की वजह से होती है। तो इस बात को आपको याद रखना है कि गैस का रिसाव का पता कौन सी सेंट के माध्यम से पता चलता है, तो आपको याद रखना है मिथाइल मरकैप्टन की वजह से। क्वेश्चन नंबर दस बोलता है कि न्यूटन क्या गति का तीसरा नियम निम्नलिखित में से किस स्थितियों पर लागू होता है? आपको यह बताना है कि न्यूटन का जो थर्ड लॉ है वो किन स्थितियों पर लागू होता है। आपके पास चार ऑप्शन अवेलेबल है मेरे दोस्त, चारों ऑप्शन को रीड कीजिए और जल्दी से आपको क्या करना है, जवाब देना है। आपकी समय होती है शुरू अब। पहला है कि जब कोई व्यक्ति नाव से नदी के किनारे कूदता है तो नाव पीछे की ओर जाती है। मेरे दोस्त यही तो एग्जाम्पल है, जब तुम नाव चलती हुई नाव में क्या होते हो, कूदते हो तो नाव क्या होती है, पीछे की ओर जाती है। It is the example of Newton third law of motion. यही तो एग्जाम्पल है, अब आगे पढ़ने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। यानी ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट अब मैं चलूंगा, ये देखिए आपके लिए कुछ विशेष जानकारियां इस प्रकार से मैंने क्या किया है, लगा दिया है। आपको क्या करना है, इसका स्क्रीनशॉट लेना है, पढ़ना है मन से और आगे बढ़ते रहना है। नेक्स्ट हम लोग लेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे ग्यारह क्या कह रही है। कहता है कि उस वाहिनी का, उस वाहिनी का नाम बताइए जो पुरुष के वृषण से निकलती है और शुक्राणु को शरीर में ले जाती है। यानी हमारे वृषण से निकलती है और शुक्राणु को क्या ले जाती है, आपको शरीर में ले जाती है। उस, उस वाहिनी के बारे में बताना, उस नली के नाम बताना है जो पुरुष के वृषण से शुक्राणु को कहाँ ले जाती है, शरीर में ले जाती है। तो पहला ऑप्शन है अधिवृषण, दूसरा है स्वखलनीय वाहिनी, दूसरा है तीसरा है मूत्र वाहिनी, चौथा है शुक्रवाहिका। तो देखो मेरे दोस्त किसको ले जाने का काम कर रहा है, शुक्राणु को, तो उसको हम लोग बोलेंगे क्या, शुक्रवाहिका। यानी आंसर नंबर जो है वो D will be the right answer of this question. Next मेरे प्यारे मित्र आगे बढ़ते हैं, ना लेट करेंगे ना वेट करेंगे, सीधे कंटिन्यू अच्छी तरीका से क्लास करेंगे। ये देखिए पूरी तरीका से शुक्राणु के बारे में लिखा गया है, आपको इज्जत के साथ क्या करनी है, इसे पढ़नी है और इसे बर्बाद कर देनी है, ठीक है। आइए नेक्स्ट बढ़ते हैं प्यारे मित्र, ना लेट करेंगे ना वेट करेंगे, सीधे क्लास को इसी तरह से बढ़ाते रहेंगे। क्वेश्चन नंबर बारह, मैं करीब करीब दस से पंद्रह हजार साइंस आपको करवा दूंगा, दस से पंद्रह हजार क्वेश्चन करवा दूंगा, जब तक कि तेरा सीजीएल का एग्जाम ना होता हो, जब तक कि तेरा झारखंड उत्पाद सिपाही का ना एग्जाम होता हो, जब तक कि तेरा झारखंड मैट्रिक लेवल का एग्जाम ना होता हो, जब तक तेरा झारखंड पुलिस का एग्जाम ना होता हो, झारखंड दरोगा का एग्जाम ना होता हो। बेटा इतने साइंस करवा दूंगा ना कि कहीं भी तुम्हें मूव करने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। सारा सारा को सोल्यूशन तुम्हें यही मिलेगा। तुम कोई भी क्वेश्चन खोजोगे ना बेटा, सबका आंसर यही मिलेगा, क्योंकि मैं बहुत मेहनत और बहुत प्यार से इस टाइप के क्वेश्चन को बना रहा हूं। तो जल्दी से बताइए कि टेरिडोफाइटा समूह के पौधों में नहीं पाए जाते हैं, क्या नहीं पाए जाते हैं? टेरिडोफाइटा जो समूह के पौधे होते हैं उसमें नहीं पाए जाते हैं। पहला ऑप्शन है पत्ते, दूसरा है फूल, तीसरा है जड़, चौथा है तना।
आप लोग सभी को पता होगा, आपने पढ़ा होगा प्लांट किंगडम, तो आपको टेरिडोफाइटा, थैलोफाइटा, ये सब सब के बारे में आपको जानकारी होगी। तो जल्दी से बताइए, आपकी समय सीमा हो चुकी है स्टार्ट, कि क्या नहीं पाए जाते हैं थैलो ये टेरिडोफाइटा में। तो प्यारे मित्र, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ना, क्या मैं आपको बता सकता हूं? जी हाँ, इसका जो राइट आंसर है वो है आपका फूल। टेरिडोफाइटा जितने भी समूह के पौधे होते हैं उसमें फूल नाम की कोई चीज नहीं होती है, है ना मेरे दोस्त। चलिए, तो इस तरह से जब पढ़ोगे ना और जब 10 से बारह हजार क्वेश्चन आप कर लोगे साइंस का, तो कुछ रहेगा ही नहीं। इसी तरीका से मैं मैथ का करवा दूंगा। मैथ की क्लास आपको सोमवार से शाम में छह बजे कंटिन्यू स्टार्ट होगी और बर्बाद कर दूंगा। देखिए, मैं आपके लिए कुछ विशेष चीजें लिख कर लाया हूं कि इससे हटकर भी अगर पूछा जाए तो हमारे बच्चे जवाब दे पाए। देखिए क्या लिखा हुआ है, टेरिडोफाइटा समूह के पौधों में फूल नहीं पाए जाते हैं। टेरिडोफाइटा की टेरिडोफाइटा एक और पुष्प और बीज का उत्पादक बैरोटोफाइटा से, और दूसरी ओर यह लिखा हुआ है। तो इस तरीका से पूरी जानकारी आपको दी जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर लेते हैं तेरह। क्या बोल रहा है कि एक प्रतिध्वनि के लिए स्रोत और परावर्तक के बीच न्यूनतम दूरी लगभग कितनी होनी चाहिए? क्या आपने साउंड पढ़ा है? आपने क्लास नाइन्थ में साउंड नाम का एक चैप्टर पढ़ा होगा, उसमें ये चीजें आपने पढ़ा होगा। तो जल्दी से बताइए कि प्रतिध्वनि के लिए स्रोत, स्रोत यानी कि सोर्स एंड परावर्तक यानी कि रिफ्लेक्टिंग सरफेस के बीच की दूरी कितनी होती है। तो एक अच्छे इको के लिए, एक अच्छे प्रतिध्वनि के लिए जो सोर्स होती है और जो हमारा प्रतिध्वनि होता है उनके बीच का जो मिनिमम लेंथ होती है मेरे दोस्त, वो होती है सत्रह सेंटीमीटर। यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है। नेक्स्ट प्यारे मित्र आगे बढ़ते हैं। ये ये देखिए क्या लिखा, निम्न में से कौन सा समीकरण स्थिति निम्न समीकरण स्थिति वेग के संबंध को दर्शाता है? वेग के संबंध को दर्शाता है। कौन सी समीकरण की जो स्थिति है वो वेग को बताता है? पहला है v बराबर u plus ए टी, दूसरा है s बराबर u t plus half A T square, अगला है u बराबर v plus ए टी और तीसरा है two A S equal to V square up minus U square. तो यहां पर हमको वेग का बारे में पता है, कौन सा समीकरण स्थिति वेग के संबंध को दर्शाता है, तो वो है आपका right answer option number D, यानी कि जो v इक्वल टू है ना, यानी कि two A S equal to V square minus U square जो होती है वो आपको ये दर्शाने का काम करती है प्यारे मित्र। तो अगले चलते हैं, अगले क्वेश्चन को लेते हैं और इसे बर्बाद करने की कोशिश करते हैं। लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन क्या है, सत्य है। हमें कौन सी कथन सत्य है इसके बारे में बताना है। आपके पास दो कथन दिए हुए हैं, एक स्टेटमेंट देखो, पहला स्टेटमेंट ये है, दूसरा स्टेटमेंट ये रहा। इन दोनों स्टेटमेंट को पढ़ना है और इसके बाद इन चारों में से आंसर को चुन करके बताना है। तो मेरे दोस्त लेट किस बात की करते हो, आपकी समय सीमा हो चुकी है शुरू। अब जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। एक संतुलित रसायन समीकरण में अभिकारकों और उत्पादों में सभी तत्वों के परमाणुओं की संख्या समान होती है। मेरे दोस्त ये तो बिल्कुल सही है, ठीक है ना। अगला है कि एक असंतुलित रासायनिक समीकरण में अभिकारकों और उत्पादों में एक या अधिक अवयव वाले परमाणुओं की संख्या असमान होती है। मेरे दोस्त ये भी सही है। तो हमारे दोनों के दोनों जो कथन है वो बिल्कुल क्या है, सही है, सही है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका हो जाएगा option number A will be the right answer, ठीक है। तो मेरे झारखंड के जितने भी जोहार साथी हैं, बस मेरे साथ इसी तरीका से आपको पढ़ते रहना है और मैं इसी तरीका से साइंस को बर्बाद करते रहूंगा, है ना मेरे दोस्त, है ना मेरे भाई, है ना मेरे चाहने वाले प्यारे बच्चे। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन को लेते हैं मेरे जोहार साथी। ये देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह, सोलह में क्या कह रहा है ये आपको बताना है, क्या करना है बताना है। ये क्या रहा है, निम्न में से कौन मानव आहार, मानव आहार, मानव आहार मतलब एलिमेंट्री कैनाल की बात हो रही है, नली का भाग नहीं है। यानी कि बताना है आपको कि निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा है जो एलिमेंट्री कैनाल का भाग नहीं है। पहला ऑप्शन है मुख गृहिका, वायु कोशिका, पित्ताशय, बड़ी आंत। तो यहां पर आपको Comment Box में ये Type करके बतानी है कि इसका राइट आंसर क्या है। आपकी समय सीमा हो चुकी है स्टार्ट अब, जल्दी से बताइए। तो आप लोग को पता होनी चाहिए, आप लोग को पता होना चाहिए मेरे दोस्त कि हमसे पूछा है मानव आहार नली का भाग नहीं है, तो आहार नली की भाग नहीं है कौन, वायु कोशिका, ये तो हमारा श्वसन तंत्र का भाग है। श्वसन तंत्र यानी कि रेस्पिरेटरी सिस्टम की हिस्सा होती है, तो इसलिए हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर लेंगे सत्रह, इसी तरीका से आपको लगा दिया गया है। देखिए हमारे जो एलिमेंट्री कैनाल के जो भाग होते हैं, है ना, पाचन तंत्र का प्रमुख अंग कौन कौन सा है, मुंह है, ग्रास नली है, पेट है, अग्नाशय है, यकृत है, पित्ताशय है, छोटी आंत है, बड़ी आंत है और मलाशय। ये सब जो है ना वो हमारे एलिमेंट्री कैनाल के हिस्सा होते हैं मेरे प्यारे मित्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर लेते हैं सत्रह और इसे कर देंगे हम लोग खतरा। देखिए परमाणु का नाभिक, नाभिक है, ये क्या है, नाभिक मॉडल पहली बार किसके द्वारा खोजा गया? आपको यह बताना है कि परमाणु का जो नाभिक मॉडल है वो पहली बार किसके द्वारा खोजा गया। पहला ऑप्शन है अर्नेस्ट रदरफोर्ड, दूसरा है दिमित्री मेंडलीफ, तीसरा है नील्स बोर, चौथा है लुइस पास्चर। आपकी समय सीमा हो चुकी है स्टार्ट अब। जल्दी से Comment Box में Type करके बताइए कि इसका राइट आंसर क्या है। और आप लोग को मैंने बोला है कि लास्ट में आपको यह भी कमेंट करके बता देना है कि आपका तीस में कितना सही हुआ है, ताकि मुझे ये पता चल पाए कि हमारे बच्चे का लेवल किस रूप में रखना है, कितना लेवल बढ़ाना मुझे है। तो जल्दी जल्दी बताइए। तो बताइए इसके जो पहली जो यानी किसके द्वारा बताया गया था, तो वो बताया गया था अर्नेस्ट रदरफोर्ड के द्वारा। यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगी।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन नंबर 18 लेते हैं। लिखा गया है कि गुरुत्वाकर्षण नियतांक का मान क्या होता है। आपने ग्रेविटेशन नाम का एक चैप्टर पढ़ा होगा, आपने गुरुत्वाकर्षण नाम का चैप्टर पढ़ा होगा क्लास नाइन्थ में, उसमें ये चीजें बताई गई होंगे आपके शिक्षकों के द्वारा। तो जल्दी से बताइए कि जो गुरुत्वाकर्षण नियतांक होता है, जिसे हम लोग कैपिटल जी के नाम से भी जानते हैं, इसका है ना, इसका जो वैल्यू होता है, इसका जो न्यूमेरिकल वैल्यू होता है वो क्या होता है आपको बताना है, है ना। पहले यूनिट में देख लो, यूनिट में मीटर स्क्वायर, ये तो यूनिट गलत है, ये भी यूनिट गलत है, न्यूटन मीटर स्क्वायर ये भी यूनिट गलत है। तो यूनिट से ही पता चलता है, वैल्यू से इस क्वेश्चन को बनाने में हमें वैल्यू की कोई आवश्यकता नहीं थी क्योंकि यूनिट ही गलत लिया गया है। होता है न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति किलोग्राम स्क्वायर, यानी न्यूटन जो हमारा जो इसका यूनिट देखे थे तो ऑप्शन नंबर डी का ही सही है, इसलिए अब वैल्यू अगर याद नहीं भी है तो आप इस क्वेश्चन का राइट आंसर निकाल पाते। तो इस याद रखना कि कैपिटल जी का जो मान होता है वो होता है six point six seven three four into ten to the power minus eleven newton metre square प्रति किलोग्राम स्क्वायर होता है। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ता हूं प्यारे मित्र। अगला ये क्वेश्चन नंबर, अच्छा ये इस क्वेश्चन को जरा सा इसका डिस्क्रिप्शन वाला देख लेते हैं। गुरुत्वाकर्षण नियतांक का मान 6.67 point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square प्रति किलोग्राम स्क्वायर होता है। आइजक न्यूटन ने सन सोलह सौ सतासी में गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत दिया था। गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत किसने दिया था यह भी आपको पता चल गया। इस सिद्धांत के अनुसार ब्रह्मांड में सभी वस्तुएं एक दूसरे को अपनी ओर एक बल से आकर्षित करती है। यह आकर्षण बल उन वस्तुओं के द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती होता है, उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ये आपके फोर्स के फॉर्मूला से भी आपको पता चल जाएगा। ठीक है प्यारे मित्र, क्वेश्चन नंबर लेते हैं अगला जो बनाएगा आपको पगला। क्वेश्चन है कि यौगिक C A O C L two का सामान्य नाम क्या है। पहला ऑप्शन है baking soda, baking powder, bleaching powder, धुलाई का सोडा। चार आपके पास ऑप्शन थे और आपकी समय सीमा हो चुकी है स्टार्ट अब। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का क्या राइट आंसर होनी चाहिए। आपकी समय सीमा क्या हो चुकी है, स्टार्ट हो चुकी है। मेरे प्यारे मित्र, मेरे जौहार साथियों, जल्दी से बताइए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। आप लोग अपने अपने आंसर को मैच कीजिए, क्या आपका ऑप्शन भी, आपका भी आंसर ऑप्शन सी आया है? अगर ऐसा है तो अपना एक मार्क्स आपको प्राप्त हो चुका है। क्वेश्चन नंबर 20 लेने से पहले कुछ देख लेते हैं। लिखा है कि यौगिक C A O C L two का रासायनिक नाम क्या होता है? ब्लीचिंग पाउडर होता है। कैल्शियम हाइपोक्लोराइड एक अकार्बनिक यौगिक है, इसका रसायन सूत्र होता है C A O C L two होता है। इसे क्लोरीन की तीव्र गंध पे निकलती है, है ना। अगला लिखा हुआ है कि क्लोरोफॉर्म तथा क्लोरीन गैस बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। किसका उपयोग किया जाता है? ब्लीचिंग पाउडर का इस्तेमाल हम लोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 क्या बोल रहा है कि 17 वोल्ट के विभवांतर वाले दो बिंदुओं के बीच 5 कुलाम, पांच कुलाम के आवेश को स्थानांतरित करने में किया गया काम क्या है? हमें निकालना है वर्क। हम लोग को पता है कि दो बिंदुओं के बीच का जो विभवांतर होती है, विभवांतर को हम लोग किसमें लिखते हैं? वोल्ट में। ये होता है वर्क अपॉन क्या? चार्ज, यानी कि कुलाम। तो यहां पर हमें निकालना है वर्क, तो वर्क बराबर हो जाएगा वोल्ट इंटू क्या, वोल्ट इंटू क्या हो जाएगा? चार्ज। अब वोल्ट कितने हैं मेरे दोस्त? सत्रह। चार्ज कितने हैं? पांच। तो भाई वर्क कितना हुआ? पचासी, पचासी। और वर्क को कितने लिखते हैं? जूल में, यानी हमारा जो वर्क हुआ है वो पचासी जूल हुआ है। इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं अगला, जो बनाएगा आपको पगला। क्वेश्चन नंबर इक्कीस क्या बोलता है? आधुनिक आवर्त सारणी में समूह सत्रह का प्रथम तत्व क्या होता है? यानी जो हमारा समूह है, हमारा जो ग्रुप है, जो सेवनटीन ग्रुप है, उसका पहला तत्व यानी कि फर्स्ट एलिमेंट क्या होता है, ये आपसे पूछा गया है। आपकी समय सीमा हो चुकी है स्टार्ट। बताइए जल्दी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। पहला ऑप्शन है मेरे प्यारे मित्र क्लोरीन, दूसरा है फ्लोरीन, तीसरा है सोडियम, चौथा है ऑक्सीजन। क्या Comment Box में आप जवाब दे सकते हैं? जल्दी से रिप्लाई कीजिए, क्या इसका आंसर होगा। एकदम बिल्कुल भी इधर उधर की कोई बात नहीं करेंगे, सीधे एकदम पढ़ाते रहेंगे, एकदम पूरी तरीका से कंसंट्रेट होके, नो लेट करेंगे नो वेट करेंगे, सीधे क्लासवा को बर्बाद करेंगे। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका फ्लोरीन, यानी कि option number B will be the right answer of this question. Question number हम लोग लेंगे तेईस, बाईस। घरों, उद्योगों और वाणिज्यिक प्रतिष्ठानों में उपयोग की जाने वाली ऊर्जा को आमतौर पर डॉट डॉट में दर्शाया जाता है। जो इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी होती है उसे हम लोग किस रूप में दर्शाते हैं, ये आपसे पूछा जा रहा है। पहला ऑप्शन है किलोवाट घंटा, दूसरा है वाट, तीसरा है जूल, तीसरा है शक्ति। तो देखो सबसे पहली बात है एनर्जी की बात हो रही है, ऊर्जा की बात हो रही है, तो ऊर्जा की एनर्जी वाट नहीं होता है, शक्ति नहीं होती है। सबसे पहली बात तो ये है। अब या तो हमारा होगा ए, ना तो होगा सी। लेकिन हमारी बात कहाँ की हो रही है? उद्योग की। हमारी बात कहाँ की हो रही है? वाणिज्य की। हमारी बात क्या हो रही है? घरों में। तो घरों में जो एनर्जी होती है उसे हम लोग किलोवाट घंटा में मेजरमेंट करते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल सत्य है, यानी बिल्कुल सही आंसर है मेरे प्यारे मित्र। क्वेश्चन नंबर तेईस, क्वेश्चन नंबर तेईस में बोल रहा है कि द्रव्यमान और वेग का गुणनफल डॉट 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 कहलाता है। क्या कहलाता है? आपने ये भी पढ़ रखा होगा क्लास नाइन्थ में, क्लियर है? तो जल्दी से बताइए, उत्प्लावन बल कहलाता है, संवेग कहलाती है, दाब कहलाती है या बल कहलाती है? यानी हमसे ये पूछा गया है कि जो वेलोसिटी है और जो मास है इनके प्रोडक्ट क्या कहलाते हैं। तो इसके प्रोडक्ट हम लोग कहते हैं मोमेंटम, यानी कि हमारा क्या कहलाता है? संवेग कहलाता है। यानी ऑप्शन नंबर जो बी है वो एकदम बिल्कुल क्या है? सही है।
ठीक है प्यारे मित्र, चलिए क्वेश्चन नंबर लेते हैं चौबीस। चौबीस में क्या बोल रहा है कि प्रजनन के दौरान मूल्य कार्य एक क्या, अरे एक क्या का निर्माण करना होता है। प्रजनन के दौरान मूल कार्य एक किसका निर्माण करना होता है, आपको बताना है। M R N A copy का, डीएनए कॉपी का, आरएनए कॉपी का, टीआरएनए का। सबसे पहली बात तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि प्रजनन कार्य के दौरान जो मूल कार्य होता है उसमें आरएनए कॉपी की इस्तेमाल नहीं की जाती है। तो जहां जहां आरएनए है वो तो आपका गलत है, यानी जो आपकी राइट आंसर है वो आपका क्या है, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि डीएनए कॉपी का क्या करते हैं हम लोग, निर्माण कराना होता है। नेक्स्ट आते हैं मेरे भाई, मेरे चाहने वाले झारखंड के जोहार साथी, क्वेश्चन नंबर लेते हैं पच्चीस। ये क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ये कितने बार ना जाने कितने बार बेटा आपके एग्जाम में आ चुका है। झारखंड तो छोड़ो, भारत में ऐसा कोई एग्जाम नहीं है ना जिसमें ये क्वेश्चन नहीं आया हुआ है। तो पहले ये करना है कि हम लोग को क्वेश्चन को इज्जत के साथ पढ़ना है, उसके बाद चार ऑप्शन को पढ़ना है, उसके बाद आंसर बताना है। क्विक सिल्वर क्या है, पहला ये क्वेश्चन है। चांदी को कहते हैं, पारा को कहते हैं, सोना को कहते हैं या लिथियम को कहते हैं। क्या आपको भी पता है कि क्विक सिल्वर के नाम से किसे जाना जाता है? जल्दी से बताइए, Comment Box में बताइए। आपकी समय सीमा हो चुकी है स्टार्ट अब। तो क्विक सिल्वर के नाम से जानते हैं हम लोग पारा को, यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है मेरे प्यारे मित्र वो क्या है, option number A will be the, option number B will be the right answer. Next देखिए, यहाँ पर बहुत सारी चीजें लिख के लाया हूं मैंने आपके लिए। पहला बात थी कि अगर क्विक सिल्वर के नाम से बोले तो हम लोग पारा को नाम जानते हैं। पारा का जो परमाणु संख्या होता है वो अस्सी होता है। पारा जो होता है मुक्त अवस्था में सामान्यतः मिलता है, परंतु इसका मुख्य अयस्क सिनेबार होता है। ये भी क्वेश्चन ये भी पूछा गया है कि जो सिनेबार है वो किसका अयस्क है, तो आपको आंसर देना है पारा का होता है, है ना। अगला लिखा हुआ है कि सिनेबार को वायु में ऑक्सीकृत करने पर पारद क्या हो जाता है, मुक्त हो जाता है। दूसरी बात, अगला ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु का नाम बताइए। तो द्रव अवस्था में पाई जाने वाली जो धातु होती है वो भी पारा होता है। देखो क्या लिखा हुआ है, यह एकमात्र द्रव धातु है, ठीक है। अगला है कि इसी का प्रयोग हम लोग थर्मामीटर या बैरोमीटर में करते हैं। यह भी क्वेश्चन आपके एग्जाम का पूछा गया है कि थर्मामीटर में किसका इस्तेमाल करते हैं, तो इसी हम लोग पारा का करते हैं। अगर हमसे बैरोमीटर में पूछा जाए तो इसी पारा का करते हैं। तो बाबू मेरे दोस्त, मेरे भाई, आपको हर एक चीज को माइंड में रख के चलना पड़ेगा, क्योंकि आप कोई एकेडमिक की तैयारी नहीं कर रहे हो कि लिमिटेड क्वेश्चन है यहाँ पर। यहाँ पर बेटा क्वेश्चन असीमित हैं, यानी इसीलिए हर एक चीज का प्लानिंग सही ढंग से होनी चाहिए। अगला है कि मनुष्य के शरीर में उपस्थित निम्न में से किस कोशिका में केंद्रक नहीं होता है? ऐसा कौन सा कोशिका है जिसमें केंद्रक नहीं होता है, यानी कि न्यूक्लियस नहीं होती है? पहला ऑप्शन है अरिथ्रोसाइट्स, तंत्रिका कोशिकाएं, है ना, अरेखित स्नायु तंतु, श्वेत कोशिकाएं। तो अगर मैं आपसे ये बात करना चाहूं तो आपने सुना होगा कि ब्लड में, ब्लड जो होती है ना, उसमें एक सेल होता है, यानी जो हमारी रक्त होती है, हमारी जो ब्लड होती है उसमें एक सेल होती है जिसका नाम होता है आपको आरबीसी।
और आरबीसी का ही दूसरा नाम क्या होता है? अरिथ्रोसाइट। और आरबीसी में मेरे दोस्त कोई भी कोई भी केंद्रक नहीं पाया जाता है। तो क्या होगा हमारा right answer? Option number A. यही कारण है कि आरबीसी को बोलते हैं आपको कोशिका विहीन सेल बोलते हैं, कोशिका विहीन सेल बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर लेते हैं सत्ताईस। यहां पर साफ साफ देखो मैं आपके लिए लिख के लाया हूं कि मनुष्य के शरीर में उपस्थित अरिथ्रोसाइट कोशिका में केंद्रक नहीं होता है, लाल रक्त कोशिका में केंद्रक नहीं होता, यानी कि आरबीसी भी नहीं होती है। आरबीसी की जो लाइफ स्पेन होता है वो 120 दिनों का होता है। आरबीसी में क्या पाई जाती है? हेमोग्लोबिन पाया जाता है, और ये हेमोग्लोबिन क्या है? एक प्रकार की प्रोटीन होता है। अच्छा, अगर आपसे ये पूछा जाए कि लाल रक्त कोशिका का निर्माण कहाँ होती है, तब आपको आंसर देना अस्थि मज्जा में होता है, है ना। अगर आपसे ये पूछा जाए कि आरबीसी में क्या केंद्रक पाए जाते हैं, तो आपको बताना आरबीसी में केंद्रक अनुपस्थित होता है, ठीक है, है ना। लेकिन दो जानवर है, दो ऐसे मैमल्स है, जो एक ऊंट है और एक क्या है, लामा, इनके आरबीसी में मेरे दोस्त आपको केंद्रक पाया जाता है। तो ये अपवाद है, ये आपको याद रखना है, लेकिन पूछा नहीं गया है आज तक। चलिए अगला क्वेश्चन ये बोल रहा है कि निम्न में से किस यौगिक में सबसे अधिक अणु होते हैं, यानी सबसे ज्यादा अणु किस में है। पहला है ऑप्शन है H N O two, N H two S O four, दूसरा है कि सी ओ टू, तीसरा है सी ए ओ एच के हॉल टू। जल्दी से आपको बताना है किस में अणु सबसे ज्यादा है। तो अणु जो सबसे ज्यादा है वो मेरे अनुसार से किस में है? हाइड्रोजन, यानी कि सल्फ H two S O four में है, सल्फ्यूरिक में है, ठीक है ना, H two S O four में है, ठीक है प्यारे मित्र। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपके लिए बहुत सारा चीज लगा के रख दिया हूं। ये चीजें आपके लिए ही लाई, लाई जाती है, क्योंकि हमारे बच्चे क्वेश्चन तो पढ़ेंगे एक, लेकिन उससे अधिकतम जानकारी हासिल करेंगे, ताकि एग्जाम में जानते हो क्या होता है, क्वेश्चन के हटकर भी क्वेश्चन बना दी जाती है, तो वहां पर ये आपके लिए काफी काम करेगा। जैसा कि आपको पता है कि सल्फ्यूरिक अम्ल का क्या होता है formula, H two S O four, है ना, इनका क्या है, सबसे अधिक अणु है। सल्फ्यूरिक अम्ल को भी हम लोग कहते हैं क्या, ऑयल ऑफ विट्रियोल। ये भी क्वेश्चन आपके कितनी बार पूछे जा चुके हैं। अच्छा, इसी को और क्या बोलते हैं, किंग ऑफ केमिकल्स। अगर आप ये पूछा जाए आपसे कि किंग ऑफ केमिकल्स किसे कहते हैं, तो आपको बताना सल्फ्यूरिक अम्ल को। ऑयल ऑफ विट्रॉयल किसे कहते हैं, तो भी बताना है सल्फ्यूरिक अम्ल को। इतने सारे चीजें आपको और भी बहुत चीजें आपके लिए लिख के लाया हूं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस क्या बोल रही है, कहता है निम्न में से कौन सा खनिज सबसे नरम है। नरम यानी कि आपको बताना है कि कौन सा ऐसा खनिज है जो सबसे नरम है। पहला ऑप्शन है टैल्क, संगमरमर, हीरा, टूथपेस्ट। तो यहां पर नरम की बात हो रही है, तो नरम इन चारों में अगर देखें तो वह है टैल्क। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, टैल्क। क्या आपका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है? जल्दी से बताओ Comment Box में Type करके मेरे दोस्त, मेरे भाई और मुझे चाहने वाले जोहार साथी।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देखिए, इतने सारे चीजें, इतने सारे चीजें आपको मैं लिख के लाया हूं, है ना। किस पदार्थ की कठोरता मोह पैमाने पर मापते हैं, इधर खनिज दिया हुआ है और इधर है पैमाना संख्या। तो टैल्क जो होता है ना वो सबसे ज्यादा नरम होता है। इसके बाद है जिप्सम, है ना। तो ये सारी चीजें आपके लिए लिख कर लाया हूं मेरे दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या बोलती है, कहता है NO2 का ग्रूम या कि फ्यूमस रंग में है। इसका बताइए, NO2 के बारे में पूछ रहा है, भूरा होता है, हल्का पीला होता है, पीला होता है या लाल होता है। जल्दी से Comment Box में आपको बताना है कि क्या होता है मेरे दोस्त, मेरे भाई और मुझे चाहने वाले जोहार साथी। तो NO2 का जो फ्यूमस रंग होता है वो होता है भूरा, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ए। आप लोग सभी लोग मिला लो अपना अपना आंसर कि अभी तक कितने सही कर पाए हो, है ना, अभी तक कितने सही कर पाए हो, जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताओ मेरे जोहार साथियों। अगला क्वेश्चन है कि सोडियम सल्फेट का रासायनिक सूत्र क्या है, Na2SO4, Na2, NaSO4 के होल टू, NaSO4 और NaSO3। तो सोडियम सल्फेट का जो रासायनिक सूत्र होता है वो होता है Na2SO4। तो आपके 30 क्वेश्चन का जो ये सेट था, जो कि साइंस का प्रैक्टिस सेट नंबर 8 था मेरे दोस्त, वो हो चुका है बिल्कुल क्या, वो हो चुका है बिल्कुल क्या, फिनिश। अगला दिन मैं लेके आऊंगा साइंस का प्रैक्टिस सेट नंबर 9 और उसमें भी 30 बेहतरीन क्वेश्चन आपके लिए मैं लेके आऊंगा और उसे पूरी तरीका से बर्बाद कर दूंगा मेरे दोस्त, मेरे भाई और मुझे चाहने वाले जोहार साथियों। तो क्या आपको साइंस की ये क्लास अच्छी लग रही है, क्या इसे भी आगे भी कंटिन्यू रखा जाए? आप लोग Comment Box में जरूर बताइएगा। और जाते जाते ये भी बता दो कि आपने 30 क्वेश्चन का सेट लगाया, कितने सही कर पाए, कि 30 में से कितना लेके आए हो, जल्दी से Comment Box में Type करके बताओ मेरे दोस्त। और एक बात याद रखना, सोमवार को शाम में 6 बजे लाइव आना मत भूलना, क्योंकि मैं वहां पर करवाने हूं, करवाने वाला हूं math for all batch. Math for all batch का मतलब है कि वहां पर मैथ एकदम सिखाई जाएगी और आपके झारखंड सीजीएल है ना, झारखंड का जो मैट्रिक लेवल का एग्जाम है, झारखंड जो जेई है और झारखंड के जितने भी एग्जाम होने वाले हैं उसके लिए बहुत ही रामबाण साबित होने वाला है। और वो ऑल बैच का आने का मतलब मेरे दोस्त कि भारत में जितने भी एग्जाम होते हैं बेटा सबका मैथ को हम टारगेट करेंगे, किसी को छोड़ेंगे नहीं मेरे दोस्त, क्योंकि मैं पढ़ाता हूं तुम्हें पहले से ज्यादा। पहली क्लास करके देख लेना बेटा, गर्दा नहीं उड़ा दिया तो मैं बोलना तुम मेरे को, ठीक है। तो जल्दी जल्दी से ये बताओ कितने कितने सही हुए हैं, और एक बार जाते जाते ये भी मुझे बता दो कि कितने लोग चैनल पे नए लोग आए थे। अगर पहली बार आए हो तो सबसे पहले आपने क्लास को मन से किया होगा और उसके बाद अगर अच्छी लगी होगी तो हमारी क्लास को लाइक कीजिए, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी फॉरवर्ड कर दीजिए मेरे दोस्त। बस गुरु दक्षिणा के रूप में मैं आपसे यही चाहता हूं, ठीक है। प्रणाम, मिलते हैं आप लोगों से अगले दिन, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। Thank you, bye bye.